नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस वर्ल्ड इंडियों और मैं हूँ आपके साथ आयूशी शिर्वास्तप शिर्वात करते हैं खबरों की अगामी तीन मई से शुरूख होने जा रही चार धाम यात्रा को लेकर जिला प्रुशासन के तरफ से सभी तयारिया पूरी कर ले गई हैं बदादे यात्रा के तयारियों को लेकर चल रहे गतिमार कारी भी अगामी 30 अप्रिल तक पूरे किये जाएंगे इसके लिए जिलाधिकारी अबिशेक और गंगोत्री विधाय को सुरेश चोहान द्वारा सहिकत रूप से गंगोती, राश्टी, राजमार्ग और गंगोती धाम में चल रहे गतिमार कारीयों का सलिया निरिक्षर किया गया जलाधिकारी ने निरिक्षण के दोरान गंगोत्री राष्ट्री राजमाल परहिना बेरियर चेक पोस्ट परिसर में सुलब 140 थापित करने को लेकर और परिसर में जल निकासिय ववस्था को लेकर परिसर मैदान में करने के लिए निर्देशित अधिकार्यों को दिये कि अधिये हैं और यात्रा को मंगल में बनाने के लिए प्राटना की है साथ ही जो वेवस्थाएं अभी बनाई जा रही है नगर पंचायद द्वारा और विभिन विभागों की द्वारा उन कारियों को शीघरती शीघर पूरा करने के निर्देश दिये गए हैं कारिये लगा करतार चलें और हम समय से इसको इन कारियों को पूरा करके अगामी जो यात्रा शुरू होनी है बहुत जल्दी इसकी विवस्थाओं को और अच्छा और आसान मना सके हमारे शिद्धानों के लिए तो तीन मईस से चार्द हम यात्रा जो है वो शूर खोने जा लिए रही है और इसी ख़बर पर जादे जानकारी के लिए सुभाश को और हमारे साथ हमारे सामधा ता जूर चुके एक तरफ सुभाश देखा जारे कि तीन मईस से चार धाम यात्रा शुरू होनी जारी ऐसे में तयारिया क्या कुछ पूरी कर लिगई है सरकार की तरफ से और यही वजय है कि चार धाम यात्रा को लेकर ना क plugins सरकार बल्कि उस बेढ़ने वाले सरकार बल्की उभाश भाश दो भी थर में सेख्ला है होटल रास आई हो मुख्यमंत्री पुछ्वर्थिक नामीर अस्तिया लिरक्षण भी किया वो जहामों में पहुंच कर देंक रहेंगी किस तरीके की व्यावस्ता है उन दामों अभी तक पुरशाशन के द्वारा की गई सुसाथ जिला पुरशाशन है चाहे वो जमौली जनपते जिला पुरशा यानि कि तमाम की तैयारिया होनी कि यह सरकार और प्रशाशन के इस तर पे वो लगभग लगभग पूरी कर ली गए और के वल इंतिजार है कि अब यात्रा जो खुलती है उसके बाद जो आगे अस्तानिया लोगे उनके चेहरे खिलते वे बी नजर आएंगी जी सुबाष अधिकारियों को क्या कुछ निर्देश दिए गए बिलकूल यह कहा जा सकता है कि मुक्यमंत्री बुश्खकर और यह जोसे लिए निर्शन किया और यह पहली बार नहीं है कि स्ञें भोगभूझ आ sortir चार नाम यातरा से पहले हमेशा सही तमाम जो मुख्य मंत्री रहते हैं वो उस तरहें रिरक्शन करते हैं जिस तरीकी किस्तियां उप्षे प्रमयोगती है उनको सुचारू रूप और अच्छे उनको करने के लिए अभीकारियों को दिसा निर्देश में देते में नजर आते चले शुबास बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए तो चार धाम यातरा तीन मईस से शुरूख होनी जारे से में अधिकारियों को तबाब निर्देश पर दिये गए हैं और इसके साथ ही वैवस्थाओं का जाइजा लेने सीम धामी भी यहाँ पर पहुचे वही आगरा में फर्डीचर के गुदाम में भीशन आग लगी बता दे वही आग की लप्टों से आसपास की किलाकों में हड़ कम्प मच गया वही सुचना पर पहुची दमकल की गाड़ी उना आग पर काबू पाया वही भाजपा महानगर में प्रसिक्षन वर की शुरुवात की गई बता दिये कारिकरम 26, 27 और 28 तक चले गई वही इसका शुभारंब विधायक पंकेच सिंग ने किया दोरान मीडिया की तरफ से शिवपाल की सवाल पर उन्हें ने कहा कि वो सपा का आंतरिक मामला है पूरी तरीके से बीजेपी में स्वागत है साहस किया तो उस पर कड़ी कारिवाई होगी और बक्षा नहीं जाएगा इसलिए यहां पर किसी की हिम्मत नहीं है उत्तर पर इस तरीके से ही सरकार को काम करना चाहिए योगी जी के नेतर में और अभी पिछले लोगसमा में भी आप देखेंगे पून बहुमत मानिय मोधी जी के नेतर तो जो यह रिजल्ट हम देखते हैं कहीं ना कहीं जी कार्य पद्यति और कारेकर्ता आधारेगंगे पार्टी उसमें मेला प्रक्षिक्षन वर संभिठं कॉशल बैठक और यह इसे विभिन कार्यकर्म हिरती हैं जिससे कार्यकर्टाओं कौ विक्स भून अब कारेकरता जमीनी काम के लिए तयार हुता है उसी के निमित तीन दिन का प्रक्षिक्शन वर भारतियंता पार्टी आगरा महानगर में आज होटल ताज विलाज में पत्यवाद देश हो अली हगंप में पावर हाउस के लोगों ने बाजार बन कर दिया है और पावर हाउस के सामने धर्टा प्रदर्शन कर रहे हैं लोग 24 खंटे बिजली की मांग भी कर रहे है वही बिजनौर में नव निर्मारधीन पुलिस लाइन के डियाएजी ने पहुच का निरिक्षन किया वही निर्मार कारे जल्द पूरा करने के लिए सम्बंदित अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दिये पुलिस वाली के अंदर पस्तावी था और यह में तुरूप से हम लोग इसका बमण करते रहते हैं तो जो हमारे ग्रांट रहरी हैं उनके साथ बुश्टी भी उनके क्या क्या दाइक हुए इस अंदर में उनसे वापता है कि उनको बेकर करिशानी तो नहीं पुलिस वाली के अंदर पस्तावी था और यह में तो जो हमारे ग्रांट रहते हैं वही बुलर्ट शहर के नगर कोतवार शेत्र में एक लकडी से भड़े ट्रक के पलटने से भायम कर आख लग गई वही आग लगने से आसपास के दुकार जल कर राख हो गई जिसके बाद मौके पर पहुची दंकल की गाड़ी उने कड़ी मुशक्कत के बाद आग पर काबू पाया वही गदरपूर में सरस्पती शिशुमंदिर मदान को लेकर निंदा एस्टर जी के निर्मल मिंडा चारिटेबल के द्वारा स्कूल की कायाकल पर कमरों को लेकर प्लास्टर रंगने और टाइल्स रंगने के लिए बात की गई वही आपको बता दे इस दोरान विभन ने कारियों का जाइजा भी लिया गया संबन में आज के एक विशाल कारिकरम भी किया गया जिस कारिकरम के मुख्य अति थी पूर्व क्याबिनेट मंतरी अर्विंद पांडे मीड्या की गुरूप चियर्मैन सुनन निर्मन मिड्या के अलावा उधम सिंग नगर के वरिष्ट पुलिस अधिक्षक मंजुनाद टीसीन सेट रूप से कारिकरम का दीप टोजलित कर शुभारब किया मैं मिड्डा ग्रूप को मिड्डा ग्रूप को और बिशेश तोर पर जो इसकी चेयर परसान है हमारी बहन सुमन मिड्डा जी जिन्होंने इसे इलाके के लिए CSR भंड के माधिन से अधिती हैं काम किया है एतिहासी काम किया है और हमने जो भी रिक्मंड किया है जो भी हमारी डिमांड थी जो हमने सूची भीजी सत पृति भी मैं इनको बिश्वा दिराता हूं कि इनकी संस्था को हमारी स्वर्टार की जहां हो सकता पड़ेगी हम 24 घंटे इनके साथ खड़े हैं मेरी मा बीमार रहती थी तो मेरे को कभी भगवान याद नहीं आते थी मेरा ये भाव होता था कि मैं किसी गरीब के बच्चे को पढ़ा दूँ या हमारे या जो करमचारी होते थे उनको और उस समय पचास साल पहले पैसा भी बहुत कम होता था फिर भी जो भी होता था मैं उनसे मदद करती थी फिर साधी के बाद मेरे फादर इल्ला ने उन्हें सो जब CSR आया भी नहीं था तो हजार बीस में बाल आस्रम खूला एक्चुली और फेन हाउस जिसको हम लोग और फेन हाउस ना कहके बाल बावन कहते थी वहां से चालू हुआ फिर उन्होंने उनके नेट्यव प्लेस में उन्होंने उसकूल खोला मंदिर मनाया इसकी सेंटर खोला वहां से मैं और प्रेरित हुई फिर मैं 2010 से एकदम डेडिकेटली इसमें काम कर रही हूं और मेरे को रियल में जब म दबंगो ने खुलेयाम हवा में असलहा लहराया और पिरित परिवार को जान से मारने के थंखी दी जानकारी के मुताबिक दबंगो ने गाव में दह्शत प्लाने के लिए हवा में फाइडिंग की वहीं अब ये विडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है अब बंधना इतना समझ लाए तुमारे हां से कारवाई हो रहे बस्चिक ने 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 मार दे उसमें पहले किया उसमें पाई आप से कुछ नहीं है चाचा अभी कह दो आपके घर्द को इसमें आप लोगों से मतलम नहीं है आप भी मान जाओ आप भी मान जाओ जाओ आप भी मान जाओ जाओ वाई करनावज में किसानों से जुड़ी योजनाओं की जानकारी के लिए कारिक्रम हुआ वही इस योजना में किसानों के साथ होने वाली दूरखटना से कैसे बचे इस बारे में किसानों को जानकाई दी गई साथ ही मंडिस सहायक विकास्ट कुमार ने आएक वे किसानों को जागरूप किया वही कुशिनगर जनपट के तुर्की पट्टी थानाशेत के फुरसतपुर पे भूसा भरने जा रही ट्राक्टर की चपेट में जाने से बुजर की मौत हो गई और एक अन्य व्यक्ति गंभी रूप से खायल हो गया वही मौके पर पहुची मुकामी पुलिस ने मशीन सहीतर ट्राक्टर को कबजे में ले लिया है और आगी की कारवाही में जुट गई है वही नहीतार में स्तरी वनागें सुरक्षा की बैटक आयूजित की गई बैटक की अद्रक्षता करते हुए मुख्य विकास सद्यकारी ने खा कि वनों में आग लगाने वालों की अब खेड याग लगाते पाए जाने पर जुर्माना के साथ ही एफायार दर्ज कराई जागी और आग लगाने वालों की सूचन देने वालों के तस हजार का इनाम भी दिया जाएगा वयोत्रकण में भाजपा विधायक महन दिली रावत ने पूर्व आयूश श्रम वन मंत्री पर भश्रचार का आरोप लगाते हुए प्रदेश की मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी से लिखत शिकायत कर्शम विभाग द्वारा वित्रण किये गए समान भश्रचार खूनी की बात कही उन्होंने कहा कि सबी विभागों में विभाग की अधिकारी और करमचारी भी भश्रचार में लिप्त है जिसकी जाच को नीचाहिए कि हमारे संस्तागर जो बष्टा चाहिए है उस भी जबागों से खिलाब कोई जब आसकता है कि अधिकारी प्रसुपार भी उसमें प्रस्निप्सित लगता है इसलिए ज्युक्त विभाग की जाए तकि जाए वह स्राम वीभागों चाहिए आश्मान चाहिए कि श्रीनगर विधानसभा के राजशेत क्याने के अंतरगत वाली स्योली में वहान दुर्गटना गरस्त हो गए वहान में सवाद पांच लोगों की मौके पर मौत हो गए जबकि एक घायल हो गया वही समुदाइक केंदर में सभी को उपचार के लिए पहुचाया जहां पर उ वह सिर्थ ठानशेत्र के नौरंगाबाद के जंगल में यूबक कश्यव मिलने से हड़कंप मच गया बताद इस उमार को रात के वक्त परिवार के सफी लोग खाना खाने के बाद सो गए जानकारे के मताबिक शवदे राद नदी में तैरता हुआ मिला जिसके बाद सुबा उसका शव मिलने से गाव में हड़कंप मच गया वही सूचना मिलने पर पुलिस निश्रफ को कबसे मिले कर पोस्मार्टम के लिए भेज दिया वही चारधाम यातरा के लिए और इसको कुशल बनाने के लिए चारधाम यातरा रोटेशन का गटन किया गया है बतादे जिसमें साथ कंपनिया अप्रतिभागी दे रही है वही दो कंपनिया इस रोटेशन में सम्मेली थे बतारे तीन तारीकों गंगोतरी या मुनोतरी और छे तारीकों के दारनात और आठ तारीकों श्री बद्रिनार्ट के कपाट खुल जाएंगे जिसके चलते हजारों लोगों की बुकिंग हो चुकी है और आने वाले समय में यातरा भरपूर तरीके से चले ऐसी उमीद के पर जो काम करने वाली जो परिवंद संस्ता हैं अरवाल मंडल में और कुमाओ के एक यूजर्स है राम नगर की हम सब मिलाकर एक स्वयक्त रूप से यातरा की वेवस्ता के लिए सब गारियों को सम वाहनों को बसों के खटा करके उनकी लोट्री डालते हैं और उस साबसे नंबर के साबसे सबको वाहन उपलब्द कराते हैं और इससे जो महतुपूर्ण जो हम यहां के लिए इस छेतर के लिए जो यह महतुपूर्ण यातरा है इस यातरा में जहां एक औ अबस्ता से यात्रियों को सुविधा मिलती है अच्छी वाहनों का उपलबता होती है और जो आप खिराया है उस पर नियंतर्ण ड़कते हैं और जो आने-जाने के समय है वो उसमें नियत कर देते हैं वहां दूसरी ओर जो वहां सौमी है उनको जो प्रतिस्परदा उससे बच वही रिशिकेश में ग्रहक बनकर जोलर्स की दुकान पर पहुंची दो शाते ठक महिलाओं को पुलिस ने रंगों हाथ किरफता किया है बतादे फिलाल आरोपित महिलाओं से पुलिस पूछताच कर रही है वही आपको बताती कि जोलर्स लिखे तहरीर देकर आरोपित के खिलाफ मुकदबा पंजुकित करने के लिए कारवाही कर रही है पुलिस से मिली जौनकारी के मताबिक दोनों महिलाएं दो दिन पहले मुकरजी, मार्ग स्थित, अगरवाल जोलर्स की दुकान पर ठकी की वारदात को अंजाम दे चुकी है वही 6 मही से शुरू हो रही केदारनाथ धाम की यात्रा की तैयारियां 30 हो गई है पुशकर सिंग धामी केदारनाथ यात्रा ववस्थाओं का जाइजा लेने के लिए पहुचे वही आपको बतारे जोरान मुख्यमंत्री ने यात्रा तैयारियों को लेकर समय पर करने के निर्देश दिये साथ ही अधिकारियों को भी आदेश जान किया है वही मुख्यमंत्री पुश्कर सिंग धामी के दारनाट पूर निमार का जायजा ले पहुचे इसके बाद वो कालीमठ बंदे रूद्रप्रयाग पहुचे जहां पर उन्होंने पूजा आशना की और तर्यायों का जायजा लिया वही इस दोरान जनता की भारी भीड वहां पर दिखाई थी वही रूद्रपुर्वे सिटकुल पंतनगर में अपनी मांगों को लेकर धना प्रदर्शन कर रहे मजदूरों की समर्थन में किसान नेता राकिश ट्रकैत पहुचे और पंतनगर सिटूल कुल में धना प्रदर्शन कर वहां पर लोगों का साथ दिया जिसमें मजदूरों की उत्पीरन को लेकर सिटकुल की फैक्टरी प्रबंदर और जिला प्रशासन के खिलाफ जम कर वरोत किया गया किसान मजदूर एक ता जिन्दाबाद के नारे लगते रहे हैं एक साल के और यह हमारा साथ दे रहे हैं गाजी पूर बार्डर पे यह बसें भरबार के ले जाते थे जिए मजदूर यहां के जो हैं आज किसान इनके साथ खड़ा है कंदे से कंदा मला के हम चलेंगे जो भी शंगर्श होगा जो भी हमें करना पड़ेगा करेंगे इनकी खातर यह आठ मिने से बुके पैसे यहां बैठे हुए हैं इनकी किसी ने सो दिन ली आज हम डियम साब के पास गया थे उनको यह अल्ट अनकी जो किसान इन यहां कठी हो जेगी उनके फैक्टरी के गेट के आगया अगर फैदला नहीं होगा तो पॉड़ी जिले के सत्पुली दुधारकाल सितकाल मोटर मारक पर तसीला के पास हाथसा हो गया बतादे हाथसे में एक च्वालक समय तो उसमें सवार करीब 11 लोग खाय हो गए वही दुरखटना के सूचना पर मौके पर पहुची पुलिस ने ग्रामिडों को वहाँ से जानकाई दी और ग्रामिडों ने घायलों को खाय से निकाल कर अस्पताल पहचाया वही सहारनपूर में डियम और एससपी के निर्देश पर बेहट पुलिस ने अवयद खनन करने वालों पर बड़ी कारवाही किया बता दे कसीला रोट पर धराबंदी करते हुए बेट थाना प्रभारी विजेश कुमार पांटी ने अवयद खनन और ओवर लोट खनन से भरे 11 वहनों को पकड़ लिया वही खनन तसकरों में पुलिस की कारवाही से हड़कम पमचा हुआ है तो चलिए खबरों में फिलाल इतना ही बाकि देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहें न्यूस वर्ल इंडिया